तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है थर्टी नवंबर और आज के करंट अफेयर में मैं लाई हूँ आपके लिए मेंस का आंसर राइटिंग। जैसा कि नाम से आपको पता चल रहा होगा, थंबनेल थंबनेल देख के भी पता लग गया होगा कि आज हमारा क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है और बजट, बजट से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन है जो हमारे मेंस के सिलेबस में चेंज किया है, पूरा यूपीएससी पैटर्न का उठा के दे दिया। और इकोनॉमिक्स यूँ समझिए कि जैसे तो मैं पहले भी आपको बोलती थी कि इकोनॉमिक्स में से ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं वो करंट से ही आते हैं, लेकिन अब तो पूरी इकोनॉमिक्स में सब कुछ ही करंट जोड़ दिया और बहुत ही वाइड सिलेबस दिया इसका। वाइड मतलब ऐसा नहीं है कि हमें मतलब बहुत ज़्यादा पढ़ना है, पहले के बजाय पढ़ना वही है, लेकिन इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके लिख दिया ना, तो अच्छा भी है आप लोगों के लिए। और थोड़ा सा करंट मतलब करंट पे हमें ज़्यादा जोर दे के जाना पड़ेगा, जा, जाना पड़ेगा। लाइक बजट और इकोनॉमिक सर्वे में से आपने पहले प्री में तो क्वेश्चन देखे ही हैं, लेकिन मेंस में भी मतलब आ, ये स्पेशली लिख दिया गया है, तो हमें थोड़ा जोर दे के चलना चलना पड़ेगा। इस बार दोस्तों आ, हमारा जब बजट पेश किया गया था तो सरकार ने सबसे पहले ना सात संकल्प बताए थे, है ना। बहुत सारी किताबों में ये छपा, बहुत सारी में नहीं भी छपा, पर बजट का हम ड्राफ्ट देखते हैं उसमें भी लिखा गया है और उन्हीं सात संकल्पों के अकॉर्डिंग सारा बजट दिया गया था, है ना। तो हमें मोटे मोटे रूप में ये याद होना चाहिए कि वो सात संकल्प कौन से हैं, क्योंकि मतलब है ना सिलेबस इतना अपना वाइड कर दिया कि कई बार है ना क्वेश्चन सिलेबस की लाइन टू लाइन ही उठा के दे लेते दे देते हैं। उसमें अब लिखा गया है राजस्थान का बजट। अब बजट खोल के देखते हैं तो हम मतलब सबसे पहले यही पढ़ते हैं कि बजट होता क्या है, कब पेश हुआ था, कितने का हुआ था और सात संकल्प कौन से हैं। फिर इन्हीं संकल्प के अकॉर्डिंग पूरा बजट अपना चलता है आगे का, है ना। वाइड इन्हीं संकल्पों के अकॉर्डिंग किया गया है, तो मैं भी यही पूछ लिया जाए, तो इसलिए मैंने आज यही क्वेश्चन बनाया है। तो हम थोड़ा सा शुरू करेंगे। ऐसा नहीं है कि सात संकल्प हो तो डायरेक्ट हम वहीं से शुरू कर देंगे, थोड़ा सा हम एक तरह से प्रस्तावना तैयार करेंगे, इंट्रोडक्शन तैयार करेंगे क्वेश्चन की, और फिर हम सात संकल्प बताते हैं। इतनी जगह हमें पचास वर्ड्स में मिल जाएगी, पाँच की जगह हमें सात लाइन्स वहाँ पे मिलेंगे, सात से भी ज़्यादा मिल सकती हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि हम लाइनों को बुरी तरह भर दें, और ऐसा भी नहीं है कि हम पाँच की जगह चार में ही खाली कर दें। कोशिश कीजिए कि उसके आसपास ही रहे, मतलब पाँच की जगह चार भी हो सकती है, पाँच की जगह छः तक भी जा सकती है, मतलब सात तक भी जा सकती है, ऐसा कोई इशू नहीं होता है। क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत मतलब खुले खुले लिखते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत एकदम पास पास में लिखते हैं, तो सबका अपना अपना एक पैटर्न होता है। मैनेज कीजिए कि टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें, और टेस्ट सीरीजों में ज्वाइन करने से क्या होगा कि लिखने की जो हैबिट्स है ना, कि हमें किस तरह से उत्तर को समेटना है, वो सब डेवलप हो जाएंगी, है ना। तो कोई ना कोई टेस्ट सीरीज तो ऐसा नहीं है कि किसी स्पेशल और फेमस कोचिंग की ही आप लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आप कहाँ से ले रहे हो टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीजों में से ऐसा नहीं है, हमारी जो पिछली मेंस थी तो ऐसा नहीं था कि टेस्ट सीरीजों में से क्वेश्चन आए थे। ये मैं आपको कभी नहीं बोलूँगी कि आपने बीस टेस्ट दे दिया तो बीस टेस्टों में से ही मेंस का पेपर आ गया, पेपर उसमें से नहीं आता है, आपकी हैबिट डेवलप हो जाती है, आप लिखना सीख जाते हैं, आप वो प्रेशर झेलना सीख जाते हैं। थ्री आवर्स में आप वो प्रेशर झेलना सीख जाएंगे। मेंस का पेपर कोई हार्ड नहीं आता है, पेपर हार्ड प्री का ही आता है। मेंस में सब खेल लिखने और टाइमिंग का है कि आप कितना अच्छा लिख पाते हो और कितनी जल्दी लिख पाते हो। तीन घंटे में पेपर करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बहुत वाइड होता है पेपर, है ना। तो बस वही है कि आप उस प्रेशर को हैंडल कैसे कर पाते हो, और उस प्रेशर को हैंडल करना, आप चाहे घर में ना छः महीने बैठे बैठे पढ़ते रहिए, वो प्रेशर हैंडल करना नहीं आएगा जब तक कि आप लिखना नहीं सीखोगे तीन घंटे जा जाके। तो हर सैटरडे हर संडे को जाइए किसी भी कोचिंग में, एक पेपर दीजिए अपना, ताकि आप जब तक मेंस दो तब तक आप लिखने की हैबिट पूरी तरह आ जाए। कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है मेंस में तो कोई बात नहीं है, लेकिन जो आ रहा है ना उनको बेस्ट तरीके से प्रेजेंट करें। ऐसा भी नहीं है कि हमें सारे ही क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं, दो दो नंबर के तो बहुत सारे ऐसे होते हैं जो नहीं आते हैं, लेकिन हमें हैबिट डेवलप करनी है। ऐसा नहीं हो कि जो हमें आ भी रहा है और फिर भी हम लिख नहीं पाए, वो सबसे बड़ी ब्लंडर हो जाती है ना, तो वो हमको नहीं करनी है, ठीक है। तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए राज्य सरकार के द्वारा कुल 2.25 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किया गया था। तो वित्तीय वर्ष कौन सा था? 2020 और 21, ठीक है। तो इसके लिए कितने का बजट मिला था? लगभग 2.25 लाख करोड़ रुपए का बजट इसमें पेश किया गया था। तो पहली लाइन तो हमने ये लिख दी कि भाई हमें पता है कि कुल कितना बजट अपना आया था। अब इस बार के बजट में सबसे ज़्यादा बजट तो दिया गया शिक्षा को, लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस किया गया हेल्थ सेंटर पे, हेल्थ सेक्टर पे। तो दोस्तों शिक्षा के लिए बजट आवंटन में अगर बात करें तो शिक्षा के लिए सबसे ज़्यादा पैसे दिए गए हैं, लेकिन फोकस किस पे किया गया है? फोकस हेल्थ सेक्टर पे किया गया है। और वो क्यों किया गया है आप सबको भी पता है, क्योंकि कोरोना आ गया था और कोरोना की वजह से सरकार ने जो पहले से बजट में डिसाइडेड नहीं थी बहुत सारी नई स्कीम्स कोरोना के लिए चलाई हैं, है ना। जैसे कि निरोगी राजस्थान, चिरंजीवी वगैरह का भी विस्तार कर दिया, उसमें कोरोना ले लिया, और कितनी सारी योजना, कोई भूखा नहीं सोए, है ना। तो कितनी सारी योजनाएं कोरोना के लिए चली हैं। तो इसलिए दोस्तों ऑब्वियस सी बात है कि फोकस हेल्थ पे ही रहना है। और मतलब कोरोना हमें सीख भी दे के गया है कि हमारे इंडिया का जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कितना कमज़ोर है। जब हमें ज़रूरत थी तो हमें जो चीज़ें मुकम्मल होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई। इसलिए ना केवल राज्य सरकार बल्कि केंद्र सरकार का भी जोर अब इसी चीज़ पे है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को सबसे ज़्यादा मजबूत किया जाए। दो ही चीज़ें होती है दोस्तों, एक तो होती है एजुकेशन और एक होती है हेल्थ। अगर हमारे पास में ये परफेक्ट है ना तो हमारे देश को आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। चाहे आप एक फैमिली की बात कर लीजिए, चाहे आप पर्सन की बात कर लीजिए और चाहे आप देश की बात कर लीजिए। अगर हमारा हेल्थ सही है, अगर हमारी एजुकेशन अच्छी हुई है तो हम आगे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, है ना, उसमें कोई दो राय नहीं है। और ये चीज़ हमारी सरकारों को भी समझ में आई, इसलिए शिक्षा और हेल्थ सेक्टर पे सबसे ज़्यादा जोर दिया गया।
प्रदेश के विकास को बढ़ाने हेतु सात संकल्प बजट में बताए गए जो निम्न हैं। तो कौन कौन से सात संकल्प हैं? बहुत ही इजी से संकल्प है। प्रथम संकल्प है निरोगी राजस्थान। आपको पता है कि मतलब मैं बोल रही हूँ हेल्थ सेक्टर पे ध्यान दिया तो निरोगी राजस्थान पहला संकल्प। इसमें हमारे जितनी भी हेल्थ की स्कीम सरकार इस वर्ष चलाने वाली है या फिर जिनके लिए और पैसा लगाने वाली है जो पहले से चल रही थी वो सारी इसमें रखी गई है। द्वितीय है संपन्न किसान, क्योंकि किसान आंदोलन की वजह से दोस्तों किसान कितने ज़्यादा चर्चा में रहे थे और वैसे भी किसानों पे, क्योंकि राजस्थान तो आपको पता ही है मतलब कृषि इकोनॉमी वाला ही है, मतलब हमारे पास इतने ज़्यादा उद्योग वगैरह तो है नहीं, तो इसलिए किसानों पे जोर देना बनता भी है। तीसरा है महिला बाल और वृद्ध कल्याण, है ना। तीसरा जोर किस पे दिया गया है? महिलाओं पे, बच्चों पे और वृद्धों पे। चतुर्थ संकल्प है सक्षम मजदूर, छात्र, युवा और जवान। मजदूर सक्षम हो प्लस छात्र, जवान और युवा सभी को सक्षम होना चाहिए। पांचवा संकल्प शिक्षा का रखा गया है, शिक्षा का परिधान। जैसे बजट में लिखा गया था ना, वही सेम लैंग्वेज मैंने लिखी है, ठीक है। छठा संकल्प लिखा गया है पानी, बिजली और सड़कों का मान। और सातवां संकल्प लिखा गया है कौशल और तकनीकी प्रधान। तो आप सबको ये समझ में आ रहा होगा कितने नॉर्मल नॉर्मल से संकल्प है जो कि हमारे दैनिक जीवन में हमें ज़रूरी है। एक राज्य की प्रगति के लिए जो चीज़ें ज़रूरी होती है वही हमारे संकल्प में। पहला संकल्प निरोगी राजस्थान, दूसरा संकल्प संपन्न किसान, तीसरा में महिला आ जाएंगी और महिला के साथ ही युवा और वृद्ध, युवा सॉरी बाल और वृद्ध आ जाएंगे। चौथा दोस्तों किसान आ जाएंगे, किसान में ही छात्र भी आ सॉरी चौथा सक्षम मजदूर आ जाएंगे, मजदूर में ही छात्र भी, युवा भी और जवान भी। पांचवा शिक्षा जो सबसे इम्पोर्टेंट था वो आ जाएगा। छठवां बिजली और पानी भी आजकल हमारे लिए एक नेसेसरी नीड हो गई है तो वो भी आ जाएगी, बिजली, पानी और सड़कों का मान। और छठवां सातवां आ जाएगा कौशल और तकनीकी विकास, ठीक है। अब इनको आप कैसे भी याद करें, किसी भी तरह से याद करें, पर ये आपको याद करने हैं। हो सकता है ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन ये क्वेश्चन किस तरह से आ सकता है कि जैसे कि बजट या अर्थव्यवस्था से रिलेटेड कोई और निबंध आ जाता है, मान लो, है ना, अर्थव्यवस्था से रिलेटेड, राजस्थान की अर्थव्यवस्था से रिलेटेड, या फिर राजस्थान की अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए सरकार, राज्य सरकार किस तरह के प्रयास कर रही है, उसमें भी तो आप मेंशन कर सकते हैं। कोई निबंध आ गया उसमें भी तो आप मेंशन कर सकते हैं। भारत की आर्थिक प्रगति को बढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा किए गए प्रयास बताइए, फिर आ, या फिर भारत के आर्थिक प्रगति को बढ़ाने के लिए आप किस तरह के सुझाव देना चाहेंगे, उनमें भी तो आप ये एक लाइन डाल के कि सरकार के जो सात संकल्प इस प्रकार इस बार के बजट में दिए गए थे उनको बेहतर तरीके से लागू किया जाए, है ना, ये भी तो हम बोल सकते हैं। तो मतलब आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको चीज़ें याद है ना तो आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो। और मैं हमेशा एक चीज़ बोलती हूँ, जितना ज़्यादा करंट का पुट डालोगे ना, टीचर को हमारी कॉपी इतनी ही डिफरेंट लगेगी। तो थोड़ा सा कोशिश कीजिए कि जो मोटी मोटी चीज़ें हैं ना इनको तो मतलब चिपका लीजिए अपने आसपास, ताकि आपको ये चीज़ें तो ऐसी याद हो जाए और फिर आपका टारगेट यही रहेगा कि जो मुझे याद है उसको मुझे यूज़ करना ही करना है, और ऑटोमेटिक हो जाता है वो यूज़। जब आप टेस्ट वगैरह लिखोगे ना तो वो चीज़ें सीख भी जाओगे कि <clears throat> जो आपको याद है उसको कहाँ यूज़ कहाँ करना है।
अब इसको याद किस तरह से करेंगे, देखो इसको एक लाइन बना ली मैंने, निरोगी किसान और महिला, सक्षम मजदूर, और मजदूर सक्षम कब होगा? जब उसे शिक्षा, पानी और कौशल मिलेगा। तो सबसे पहले तो निरोगी किसान और महिला, ठीक है, और तो तीन तो इसमें हो गए, निरोगी से निरोगी राजस्थान, किसान से संपन्न किसान, और महिला से महिला बाल और वृद्ध कल्याण, ठीक है। फिर सक्षम मजदूर, सक्षम मजदूर वाला है ही, सक्षम मजदूर छात्र युवा और जवान। फिर सक्षम मजदूर कब बनेगा? जब शिक्षा, पानी और कौशल मिलेगा। तो शिक्षा में शिक्षा का परिधान, पानी में पानी, बिजली और सड़कों का मान, और कौशल से कौशल और तकनीकी प्रधान। ये सारी चीज़ें बस आपको यहाँ पे लिखनी है। तो कितना मतलब इजी सा हो गया सातों संकल्प, जैसे निरोगी किसान महिला, निरोगी किसान महिला, सक्षम मजदूर, और मजदूर सक्षम कब बनेगा? जब उसे शिक्षा मिलेगी, जब पानी मिलेगा, जब कौशल मिलेगा, ठीक है। तो इतने से मतलब सात संकल्प है जिन्हें आप अच्छे से याद कर सकते हो। मैं नहीं बोल रही डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा या मे बी आ जाए, बट इनडायरेक्टली आप बहुत जगह यूज़ कर सकते हो। ये मतलब आप पे डिपेंड करता है आप कहाँ यूज़ करोगे। तो ये था दोस्तों हमारा 50 वर्ड्स का क्वेश्चन। I hope कि मेंस की तैयारी में कहीं ना कहीं आपको मदद करेगा। एक बार फिर से देख लेते हैं, वर्ष 2020-21 में राज्य सरकार के द्वारा कितने का बजट, 2.25 लाख करोड़ का। इसमें सबसे ज़्यादा जो पैसा दिया गया वो शिक्षा को दिया गया, लेकिन फोकस दिया गया वो हेल्थ सेक्टर पे दिया गया। सात संकल्प इसमें बताए गए, निरोगी राजस्थान, और फिर संपन्न किसान, फिर महिला बाल और वृद्ध कल्याण, फिर सक्षम मजदूर। मजदूर सक्षम कब होगा? जब उसे शिक्षा, पानी और कौशल मिलेगा, ठीक है। तो ये है हमारे सात संकल्प। उम्मीद है कि आपको आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं चैनल मदद कर रहा होगा। अगर कर रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। और अगर आपके दोस्त, भाई बहन जो भी अगर तैयारी कर रहे हैं और आपको लगता है कि वहाँ तक पहुँचानी चाहिए बात, तो आप शेयर भी कर सकते हैं। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much. और हाँ, इन सब की पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जाके ले सकते हैं, मैं अभी उस पर शेयर कर दूँगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे जाके आप डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके उसे सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, क्योंकि मेरे डेली के जितने भी वीडियो आते हैं मैं सबकी लिंक टेलीग्राम पे शेयर कर देती हूँ। Thank you so much.